हेलो एवरीवन, मैं ममता मिश्रा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर और ममता मिश्रा ब्लॉग में आपका स्वागत है। आइए आज हम ऐसे डायनेमिक पर्सनालिटी लीडर से आप लोग की बात कराने जा रहे हैं और ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दिलाने जा रहे हैं। और ये सर नेताजी हैं, समाज के कार्य को करते हुए, समाज को कार्य को करते हुए सर आरसीएम सिस्टम में जुड़े हैं स्वास्थ्य के लिए, अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने परिवार के स्वास्थ्य के लिए जुड़े हुए हैं। तो आइए आज हम पंच तुलसी के बारे में सर से पूछते हैं, जानकारी दिलाते हैं सर से कि जो कि सर अपने परिवार में यूज करते हैं। तो सर बताइए।
धन्यवाद मैम आपको और आपके ममता मिश्रा ब्लॉग चैनल को आपके इस चैनल के माध्यम से अपने आरसीएम के दर्शकों से और अदर लोगों से ये मैं बताना चाहता हूँ कि इस पंच तुलसी का हम लोगों के घरों में किस तरह का उपयोग है।
जी।
मैम, यह पंच तुलसी हमारे आरसीएम की ऐसी पंच तुलसी है जो मार्केट के किसी भी ब्रांडेड तुलसी इसका मुकाबला नहीं कर सकती।
जी।
अगर इसको प्रतिदिन कोई भी व्यक्ति, कोई भी माताएं, कोई भी बहन, कोई भाई गुनगुने पानी से अगर पांच बूंद डाल करके सुबह पानी पिया तो उसके अंदर किसी भी तरह की एलर्जिकल प्रॉब्लम नहीं होगी।
जी सर।
और सबसे नायाब चीज़ है, इसका प्रैक्टिकल हम लोगों ने फील्ड में किया। अगर किसी को जहरीले जंतु काट ले, जिस तरह से बिच्छी है, हाड़ा है, गांव में बोलते हैं लोग बर्रे है, उसको अंग्रेजी में उसका नाम कुछ और है, एक गांव देहात की भाषा में बोलते हैं, अगर ये काट ले तो सूजन हो जाती है। अगर उन जगहों पर पांच बूंद तुलसी का अर्क लगा दिया जाए तो वो सूजन और दर्द को कम करने में सहायक है। अगर किसी को बिच्छू मार दे, कितना दर्द होता है, लेकिन बिच्छू मारने वाले व्यक्ति पर प्रयोग किया गया है इस तुलसी का, पता नहीं बनाने वाले ने इस लक्ष्य से नहीं बनाया होगा, लेकिन इसका प्रयोग किया गया तो पाया गया कि बिच्छी को किसी मंत्र से झाड़ने की जरूरत नहीं पड़ी। दस बूंद उस बिच्छी मारने वाले जगह पर ए, लगा करके दस बूंद उसको पानी में पिला दिया गया और इस तुलसी को पीने से मात्र उसके शरीर का जो दर्द था, जो बिच्छी काटने का जो उसको डंक का दुख था, वो दूर हो गया।
जी सर।
इस तरह से इस पंच तुलसी को मल्टीपर्पज माने और अपने घरों में हर व्यक्ति को, जैसे बच्चों को इसमें सर्दी चल रही है, इस सर्दी में किसी भी तरह का सर्दी जुकाम अगर हो रहा है तो इस वायरल फीवर के लिए भी ये पंच तुलसी बहुत ही कारगर है।
जी सर।
छोटे बच्चों को भी इस पंच तुलसी को दिया जा सकता है।
इस तरह से इस पंच तुलसी को अगर घर में रखें तो मुझे नहीं लगता कि कोई किसी तरह की वायरल, किसी तरह की बीमारी वो किसी व्यक्ति को आने वाली है। उसका बच्चा, उसका परिवार स्वस्थ रहेगा और किसी भी तरह के डॉक्टर के मेडिकल की जरूरत नहीं पड़ेगी और न तो मेडिसिन अंग्रेजी उसके घर में जाएगी। इस पंच तुलसी को रखने से इतना बड़ा बेनिफिट है। इसलिए मैं सभी दर्शकों से कहना चाहता हूं कि आरसीएम सेंटर में जाकर अपनी पंच तुलसी लें, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी कंपनियां तुलसी के नाम पर बहुत सारे गोलमाल कर रही हैं, नंबर दो की तुलसी बना रही हैं।
जी सर।
इस तुलसी का मुकाबला जिन जिन घरों में हम लोगों ने दिया, बड़े बड़े ब्रांडिंग करने वाले लोगों ने कहा कि भैया इस तुलसी के बराबर कोई तुलसी नहीं है। इसलिए इस पंच तुलसी की जय, जय आरसीएम। और आपके Mamta Mishra चैनल के माध्यम से जो भी दर्शकों को ये बातें जा रही हैं, इसका प्रयोग करके देखें, एक बार आजमाएं, उसके बाद बताएं कि इसका तुलसी का असर क्या है। जय आरसीएम, नमस्कार।
जी सर। धन्यवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।